नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज हमारे पास एक अभ्यर्थी का फ़ोन आया। उन्होंने मुझसे ये पूछा कि जब हम स्टडी के वीडियो देखते हैं तो सजेशन में और भी वीडियो आने लगते हैं स्टडी से संबंधित, तो हम कैसे पता करें कि कौन सा यूट्यूब चैनल पढ़ाई का हमारे लिए बेहतर रहेगा। तो दोस्तों, इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे आज के वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि government job से रिलेटेड गाइडेंस आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। अब आप ये सोचेंगे कि मतलब हमारे पास फ़ोन कैसे आ गया, तो हमने अपने सभी सब्सक्राइबरों के लिए ये सुविधा स्टार्ट कर रखी है कि अगर आप भी चाहें तो सीधे मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तरीका बताया गया है। दोस्तों, एक समय था जब स्टडी पर ज़्यादा चैनल नहीं थे, मैं बात कर रहा हूँ आज से पाँच छः साल पहले की, मगर आज की तारीख में आप देखेंगे कि लाखों चैनल हैं। तो कैसे कौन सा चैनल बेहतर है, कैसे पता करें? दोस्तों, हर व्यक्ति, हर यूट्यूबर जो है अपने कंटेंट को सबसे बढ़िया बताता है कि हमारा कंटेंट जो है वो सबसे बढ़िया है। और लोग कैसे ट्रस्ट करते हैं, लोग देखते हैं वीडियोस के व्यूज़ कितने आ रहे हैं, चैनल के सब्सक्राइबर कितने हैं। वैसे दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि views and subscriber is just a number, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हो सकता है कि जिसके कम सब्सक्राइबर हों, जिसके कम व्यू हों, वो उससे ज़्यादा अच्छा पढ़ाता हो। यूट्यूब पे ये होता है दोस्तों कि जिसकी गाड़ी चल गई वो चल गई, और जो बेचारा जिसके भले ही कितनी मेहनत कर रहा है उसका वीडियो सजेशन में नहीं आ रहा है तो नहीं आ रहा है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, मैं खुद एक ऐसे ही यूट्यूब चैनल को जानता हूँ जो खुद एक pcs अफसर हैं, और क्योंकि वो इतनी तरीके की लुभावनी बातें नहीं कर पाते या कहा जाए कि लालच नहीं दे पाते अपनी वीडियो में, सिर्फ पढ़ाई की बातें करते हैं, इसलिए उनके चैनल पे व्यूज़ नहीं आते। समझ रहे हैं आप? तो या थंबनेल नहीं बना पाते वो इस तरीके के, तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि जिसके सब्सक्राइबर कम हैं वो जो है अच्छा नहीं पढ़ाता होगा, ठीक है। समय आने पर मैं आपको ऐसे कुछ चैनलों के नाम भी बताऊंगा जो पढ़ाते अच्छा है मगर उनके सब्सक्राइबर कम हैं। अब बात करें कि अच्छा कैसे है, कैसे पता करें कौन सा बेहतर रहेगा। मैं बुरा तो नहीं कहूँगा कि कौन सा चैनल बुरा है कौन सा अच्छा है, मैं आपको सिर्फ ये बताऊँगा कौन सा बेहतर होगा आपके लिए, क्योंकि यूट्यूब पे जो भी काम करता है मेहनत तो करते ही हैं सभी। बेहतर के लिए दोस्तों, कोई भी व्यक्ति अगर अपने कंटेंट को अच्छा बता रहा है कोई बात नहीं, बता सकता है, मगर अपने कंटेंट को अच्छा बताने के लिए दूसरे के कंटेंट को बुरा बता रहा है तो यानी कि वो अपने मटेरियल पे काम नहीं कर रहा, वो दूसरे के पे देखने पे ज़्यादा समय वेस्ट कर रहा है। समझ रहे हैं आप? तो यानी कि जो अपने प्रोडक्ट की तारीफ़ करे कोई दिक्कत नहीं है। वैसे तो बहुत कम लोग होते हैं जो कि सिर्फ अपने की तारीफ़ करते रहें। अच्छे आप यूट्यूब चैनल देखेंगे वो आप ये देख सकते हैं कि हाँ, एक यूट्यूब चैनल दूसरे की जो है तारीफ़ कर रहा होगा, मगर जहाँ बुराई वाली बात होती है, कई बार तो आपने देखा होगा कई यूट्यूबर आपस में ही लड़ मरते हैं, है ना, कि पहले वो उसके लिए वीडियो बनाता है फिर रिप्लाई में वो उसके लिए बनाता है। तो इस तरीके के छोटे तरीके से जो है आप ये कह सकते हैं नॉर्मली व्यूज़ आ जाते हैं, मगर सब्सक्राइबरों के दिलों में जो है वो जगह नहीं बन पाती है।
तो ध्यान रखिएगा, जो भी अपने कंटेंट को अच्छा करने के लिए किसी दूसरे की बुराई कर रहा है, उसका जो कंटेंट है वो शायद इतना बेहतर ना हो। और दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी अभ्यर्थी सेलेक्ट होते हैं, मान लीजिए किसी ने पेड ग्रुप चलाया और उस पेड ग्रुप में से चार लोग जो है सेलेक्ट हो गए, तो उन चार लोगों का तो नाम वो यूट्यूब चैनल लेगा कि हाँ भाई हमारे से पढ़े और इससे सेलेक्ट हो गए, और जो वो चालीस फेल हो गए उनका नाम कोई नहीं लेगा। वो यूट्यूब चैनल वाला तो नहीं कहेगा कि मेरे यहाँ से पढ़े थे और फेल हो गए। तो इसलिए किसी का कंटेंट चाहे कितना भी अच्छा क्यों ना हो दोस्तों, जब तक आप नहीं पढ़ेंगे तब तक आपको कोई नहीं पढ़ा सकता। मीठी मीठी बातें तो सब कर लेंगे, समझ रहे हैं ना आप, लुभावनी बातें जिससे कि एक तरीके से आपके कंज्यूमर बन जाएं। आप मेरी बात को डीपली समझ पा रहे होंगे। इसलिए कंटेंट आप रेफरेंस लीजिए यूट्यूब चैनल से, क्या दीवाने कोई हो जाएंगे किसी के? तो आप रेफरेंस के लिए, जैसे मान लीजिए कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा ज्योग्राफी का, हिस्ट्री का या किसी का भी, आप उसे यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, ठीक है। मगर आप ये सोचेंगे कि आपके बदले वो एग्ज़ाम लिखे आएगा तो ऐसा तो नहीं हो सकता, ठीक है दोस्तों। मेहनत आप ही को करनी है अल्टीमेट, ये मैं बार बार कहता हूँ। और मैं कभी नहीं कहता कि आप सिर्फ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए या फिर हमारे से ही पढ़िए। आपको जहाँ से बेहतर मिलता है वहाँ से पढ़ाई करिए। और कोई ऐसा भी नहीं है जिसका ब्रांड बन चुका है उसी पे ही कंटेंट अच्छा मिलेगा, जिसका ब्रांड नहीं है उस पर कंटेंट अच्छा नहीं होगा। तो आने वाले समय में आप लोगों को कुछ ऐसे स्टडी चैनल ज़रूर बताऊंगा जो कि गुमनामी में खोए हुए हैं, बहुत मेहनत करते हैं मगर फिर भी उनके वीडियो सजेशन में नहीं आते या थंबनेल वो अच्छा नहीं बना पाते, जिस वजह से जो है उन उनके वीडियो आप लोगों तक नहीं पहुंच पाते हैं, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।